हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं बात करूंगा jkbose के स्टूडेंट्स की। jkbose ने एक नोटिफिकेशन निकाला हुआ है scholarship for the jkbose students, ठीक है। कौन कौन सी जो क्लास के 9th, 10th, 11th और 12th class के जो स्टूडेंट है उन्हें स्कॉलरशिप प्रोवाइड किया जाएगा। क्या प्रोसीजर रहने वाला है, क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, किसको मिलेगी, पूरा वीडियो में अंतिम तक बने रहना, आपको कंप्लीट डिटेल मिल जाएगा। और इस चैनल में आपको जम्मू कश्मीर रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी जाती है और चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको Jammu Kashmir board of school education, JKSSB, Jammu university related सारी important information time to time मिलती रहे। ये आज का नोटिस मेरे को jkbose की ऑफिशियल वेबसाइट jkbose.ac पर आप खुद देख सकते हो, इस नोटिस को इन्होंने निकाला हुआ है, ठीक है। इस नोटिस में उन्होंने क्या बोला हुआ है, स्कॉलरशिप नोटिफिकेशन। स्कॉलरशिप किसके लिए है, किसके रिगार्डिंग नोटिफिकेशन है, वो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। इन्होंने बोला हुआ है जो national merit cum scholarship scheme है nmmss, उनके लिए क्या बोला हुआ है, ऑनलाइन अप्लाई करो आप, किसके लिए, नेशनल स्कॉलरशिप के लिए, ठीक है। इस कौन सी साइट रहेगी आपकी, scholarship.gov.in पर आप अप्लाई कर सकते हो। और लास्ट डेट कब तक है इसकी, 31 अक्टूबर तक आप कर सकते हो। अब नोटिस पढ़ते हैं, नोटिस में उन्होंने क्या बोला हुआ है। सबसे पहले मैं बात करूं जो नोट जो मिलेगी किसको, 9th, 10th, 11th और 12th class के जो स्टूडेंट है उनको मिलेगी, ठीक है। Beside it is notified for the information of concern candidate of NMS year, जिन्होंने भी नेशनल मेरिट का स्कॉलरशिप में एग्जाम दिया हुआ था, कौन से ईयर में, 2016, 17, 18 में एग्जाम दिया हुआ था, जहां वो इस ईयर 10th, 11th, 12th के स्टूडेंट हैं, उनको जो मिलेगी इस सेशन में 2021 में, ठीक है। जो 9th के स्टूडेंट है वो भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, उनको भी इस ईयर से, मतलब कि 9th में आपने एग्जाम दिया होता है तो आपकी ये 12th तक स्कॉलरशिप चलती रहती है जिसके मेरिट में फॉल करे, ठीक है। इसके लिए आपको कितने क्या क्या प्रोसीजर रहना चाहिए, मिनिमम आपकी जो फैमिली इनकम है, पेरेंटल इनकम है, वो 1,50,000 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए पर एनम, ये बड़ी एलिजिबिलिटी है। उसके बाद मैं बात करूं और 9th के स्टूडेंट जो who have 9th who have been qualified national merit merit scheme exam held on the 7 December, ठीक है। जो एक रिजल्ट भी इन्होंने निकाला हुआ था जिसका एग्जाम 7 दिसंबर को हुआ था, उनको भी ये मिलेगी। और उनका भी कितना रहने वाला, पर एनम 12,000 मिलता है, जो क्लासेस 9th से लेके 12th तक चली जाती हैं, जो स्टेट गवर्नमेंट और लोकल बॉडी जो स्कूल्स होते हैं उनके द्वारा प्रोवाइड करी जाती है। अब मैं बात करूँ आगे, जे आपको अप्लाई कैसे करना है, आपको सबसे पहले विजिट करना है scholarship.gov.in पर। उसके बाद आपने क्या करना है, उसको उधर सिलेक्ट कौन सा डिपार्टमेंट करना है, स्कूल आ, आ, स्कूल एंड एजुकेशन। उसके बाद आप जाओगे apply for national merit cum scholarship पे। जब आप नेशनल मेरिट कम स्कॉलरशिप पे जाओगे उसके बाद आप अप्लाई करोगे जो एग्जाम हेल्ड हुआ था 2019 में, ठीक है। उसके बाद अगर आप न्यू कैंडिडेट हो, आपने अप्लाई नहीं किया हुआ, आपको न्यू लॉगिन आईडी बनानी पड़ेगी।
जिसकी पहले की लॉगिन आईडी है वो वैसे ही रहेगी और उसको बस री रजिस्ट्रेशन पे अप्लाई करना है, ठीक है। जो बिलो टेंथ होगा उसको प्री मैट्रिक करना है और जो टेंथ से ऊपर होगा ट्वेल्थ तक उसको post matric apply, post matric select करना है। जिन्होंने पहले से करा हुआ है अप्लाई उनको अपना रोल नंबर डालना भी मैंडेटरी होगा। जब आप अपना फॉर्म सबमिट कर दोगे उसके बाद आपको अपना प्रिंट आउट निकाल देना है ताकि वो आपका फ्यूचर में आपकी हेल्प कर पाए। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको और भी कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन चाहिए हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।